हाय फ्रेंड्स, मैं हूं MD Wasim. Welcome to my channel Wasim Academy. Friend, आज मैं आपके सामने लेकर के आया हूं ctet और state TET के syllabus के बारे में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग समझेंगे ctet और state TET के syllabus के बारे में कि ctet जो 150 मार्क्स का क्वेश्चंस पूछा जाता है, जहां पर दो घंटा थर्टी मिनट्स आपको टाइम मिलेंगे और हर सब्जेक्ट तीस मार्क्स पर बेस्ड होगा। तो आइए फ्रेंड्स, हम लोग syllabus एनालिसिस करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ctet जो एग्ज़ाम है वो हर सब्जेक्ट थर्टी मार्क्स पर बेस्ड होगा और थर्टी मार्क्स जो बेस्ड है वो फिफ्टीन मार्क्स कंटेंट और फिफ्टीन मार्क्स पेडागोजी पर बेस्ड है। तो फ्रेंड्स, हम लोग समझते हैं सबसे पहले चाइल्ड डेवलपमेंट्स एंड पेडागोजी, ये फिफ्टीन मार्क्स का कंटेंट का क्वेश्चंस आता है इसमें से। तो इसमें हम लोग समझेंगे चाइल्ड डेवलपमेंट, दैट मीन्स कि concept of development and relations with learning, यानी बच्चों के विकास के मुतल्लिक, बच्चों के तरक्की के मुतल्लिक कि बच्चा किस रेट से परवरिश पा रहा है या डेवलपमेंट कर रहा है, तो उसके डेवलपमेंट के हिसाब से उसकी लर्निंग कैसे होगी, कैसे डेवलपमेंट के हिसाब से उसकी लर्निंग मुमकिन होगी। फ्रेंड्स, इसके बाद हम लोग देखेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट, यानी बच्चों के तरक्की के क्या-क्या प्रिंसिपल्स है, क्या-क्या उसूल है, क्या-क्या सिद्धांत है। उसके बाद हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट, यानी बच्चा के क्या ताल्लुक है हेरिडिटी और उसके इन्वायरमेंट यानी माहौल से, यानी बच्चे माहौल से और हेरिडिटी से क्या-क्या सीखते हैं। उसके बाद बच्चा जिस माहौल में रहता है उस, उसके वो अपने माहौल से, अपने समाज से या सोसाइटी से क्या सीखता है, तो इसको हम लोग समझेंगे सोशलाइजेशन प्रोसेस में। उसके बाद चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडाजो, पेडागोजी के जो सबसे इम्पोर्टेंट जो थ्योरीज हैं, ये तीन कॉग्निटिविस्ट थ्योरीज जो पेश किए हैं, तो इसके बारे में हम लोग समझेंगे पियाजे, कोलबर्ग और वाइगोट्स्की। उसके बाद concept of child centre and progressive educations, यानी आजकल का जो तालीम है वो चाइल्ड सेंटर्ड है, यानी बच्चों के जहन पर मरकूज तालीम और प्रोग्रेसिव एजुकेशंस। उसके बाद critical perspective of the construct intelligence, यानी बच्चों की जहानत के बारे में समझना है कि जहानत क्या है, बच्चों की जहानत कैसे डेवलप करती है।
और जहानत पे कौन कौन से यानी इंटेलिजेंस पे कौन कौन से साइकोलॉजिस्ट अपने अपने थ्योरी को पेश किए हैं। इसके बाद लैंग्वेज एंड थॉट, बच्चे जैसे जैसे डेवलपमेंट करते हैं तो उनके अंदर किस किस्म की लैंग्वेज और थिंकिंग पैदा होती है। और उसके बाद जेंडर इशूज़, यानी बच्चे के अंदर क्या जेंडर इशूज़ है, वो क्या सबको बराबर समझते हैं या यूं ही सबको एक जैसा ही समझते हैं। उसके बाद इंडिविजुअल डिफरेंस, यानी क्या बच्चे में कोई इंडिविजुअल डिफरेंस है, क्या सब बच्चे बराबर हैं, तो इसके मुतल्लिक क्या थ्योरीज हैं, क्या कंसेप्ट है, तो हम लोग समझेंगे। उसके बाद कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवालुएशंस, आजकल का जो प्रेजेंट एग्जामिनेशन सिस्टम है वो बेस्ड है इवालुएशंस पे। फॉर्मेटिव सम्मेटिव क्या है, स्कॉलास्टिक एंड को को स्कॉलास्टिक्स, ये सब थ्योरीज के बारे में हम लोग समझेंगे। इसके बाद फाइव मार्क्स का जो क्वेश्चंस पूछा जाएगा ये inclusive education understanding children with special needs, ये फाइव मार्क्स का, ये ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है और इसमें से ctet और किसी भी state TET यहाँ पे फाइव मार्क्स का क्वेश्चन इसमें से पूछता ही है कि नॉर्मल बच्चा और एबनॉर्मल बच्चा में क्या डिफरेंस है, किस किस्म की कमी होती है, यानी कौन सा बच्चा नॉर्मल है, कौन सा बच्चा नॉर्मल नहीं है, क्या दोनों बच्चों को एक साथ स्कूल में पढ़ाया जाए या नहीं पढ़ाया जाए, तो इसके मुतल्लिक फाइव मार्क्स का क्वेश्चन रहता है। तो फ्रेंड्स आइए इसके बाद हम लोग देखते हैं लर्निंग एंड पेडागोजी। तो टेन मार्क्स का होगा लर्निंग एंड पेडागोजी psychology में। तो फ्रेंड्स इसमें हम लोग देखते हैं कि how children think and learn, यानी बच्चा स्कूल आने से पहले क्या सोचता है और क्या सीखना चाहता है। तो एक उस्ताद होने के नाते बीइंग अ टीचर आपका क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा बच्चों को पढ़ाने में। उसके बाद process of teaching and learning, यानी पढ़ाने की क्या क्या प्रोसेस है, क्या क्या सिखाने का प्रोसेस क्या है, क्योंकि एक नया बच्चा जो आपके पास स्कूल में आप आ, आप आपके सामने सीखने आ रहा है तो आप कैसा कैसा प्रोसेस, कैसा कैसा टीचिंग का स्टाइल यूज यूज़ कीजिएगा जिससे बच्चों के अंदर इनर क्वालिटीज़ को बाहर निकाला जा सके। उसके बाद प्रोसेस ऑफ लर्निंग, यानी क्या क्या तरीके हैं सिखाने का, बच्चा कैसे सीखेगा, आप कौन सा नया प्रोसेस यूज कीजिएगा जो बच्चों के जहन के मुतल्लिक हो। उसके बाद child as a problem solver, क्या चाइल्ड एक प्रॉब्लम सॉल्वर है या प्रॉब्लम गेनर या प्रॉब्लम गिवर है, तो ये आपको समझना होगा बीइंग अ टीचर। उसके बाद लर्निंग एंड मोटिवेशंस, आप बच्चों को कैसे मोटिवेट कीजिएगा, कोई भी जब कोई भी बच्चे को कुछ आप नहीं सिखा सकते जब तक कि बच्चों को आप मोटिवेट ना कर पाए। तो लर्निंग क्या है और मोटिवेशंस क्या है। इसको learning and factor affecting learning, यानी बच्चों के सीखने में क्या क्या अज्जा इफेक्ट करता है या बाधा डालता है। उसके बाद Right of Children to Free and Compulsory Education Act, यानी भारत सरकार इंडियन गवर्नमेंट के हिसाब से Free and Compulsory Education Act क्या है, ये कब पास हुए थे, तो इसके मुतल्लिक पूरा एक ब्रीफ हिस्ट्री है। तो ये सब हम लोग जानेंगे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी। तो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी ये बहुत ही मार्क्स गेनर सब्जेक्ट है और बहुत ही कंसेप्चुअल सब्जेक्ट है। तो फ्रेंड्स आप लोग इस सब्जेक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि मैक्सिमम सब्जेक्ट इसी पर बेस्ड है। ओके, और ये इसमें से ctet का क्वेश्चंस और state TET का क्वेश्चन मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं सेकेंड जो पोर्शन है वो है मैथमेटिक्स, जो कि 15 मार्क्स कंटेंट और 15 मार्क्स पेडागोजी पर बेस्ड हुआ। तो मैथमेटिक्स का सबसे पहला जो चैप्टर है वो है आपको number system, then decimal system, types of the number, divisibility, mathematical operations, V BODMAS, algebraic formulae, fractions, HCF and LCM, Indian currency. तो ये सब कुछ अर्थमेटिक्स के कुछ बुनियादी कंसेप्ट्स है जो कि मैथ में। तो, तो फ्रेंड्स मैथ को आप, आपको मैथ बहुत ही एक इंटरेक्टिव अंदाज में पढ़ाया जाएगा और आपको जो कि एक मैथ मार्क्स गेनर सब्जेक्ट है। तो फ्रेंड्स आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा ctet और state TET में मार्क्स को गेन कीजिए और अपना सफलता को आगे बढ़ाइए। इसके बाद हम लोग मैथ में पढ़ेंगे shape and geometry, shape and spatial understanding, solid around us, patterns, geometry training, geometry, triangle, quadrilateral, circle, solid and geometrical figures. इसके बाद data handling, organising data, measure of the central tendency, arithmetic mean, median and mode. तो ये हम लोग पढ़ेंगे मैथ के कुछ बेसिक कंसेप्ट्स जो कि बहुत ही इजी और बहुत ही इंटरेक्टिव अंदाज में आपको पढ़ाया जाएगा एक नए सर से। इसके बाद measurements of the units, measurement of the length, measurement of the weight, measurement of the area, measurement of the volume and measurement of the time. इसके बाद पेडागोजिकल इशू जो कि मैथ के 15 मार्क्स को क्वेश्चन यहाँ से कवर किए जाएंगे। पेडागोजिकल इशू इसमें पूछे जाएंगे आपको nature of the mathematics, place of the mathematics, language of the mathematics, evaluations, error analysis, diagnostic and remedial teaching. ये सब मैथ के कुछ बुनियादी कंसेप्ट होंगे जो कि नेचर ऑफ द मैथमेटिक्स और पूरे करिकुलम में मैथ का क्या प्लेस है लैंग्वेज क्या है, math के कौन कौन से साइंस यूज किए जाते हैं, इवैल्यूएशंस और एरर डिटेक्शंस के बारे में। उसके बाद जब कोई बच्चा एरर करता है तो उसको रिमेडियल टीचिंग को कैसे हम लोग ऑर्गेनाइज करेंगे एक क्लास में। उसके बाद हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स इन्वायरमेंटल स्टडीज़, जो कि एक मार्क्स गेनर सब्जेक्ट और ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स को इस सब्जेक्ट से आप लोग गेन कर पाएंगे। तो हम लोग कंटेंट में देखेंगे फैमिली एंड फ्रेंड्स, इसके बाद फूड एंड न्यूट्रिशंस के बारे में, shelter, earth itself is a shelter, water, travel, things we make and do. Okay, तो फ्रेंड्स इस इस evs में हम लोग देखेंगे कि फैमिली एंड फ्रेंड्स जो कि पूरे एनसीईआरटी पर बेस्ड होंगे। तो फूड एंड न्यूट्रिशंस, जो फूड खाते हैं न्यूट्रिशंस वो सब, और shelters, earth itself is a shelter, और different types of shelter, India के अलग अलग पार्ट में अलग अलग किस्म के शेल्टर होते हैं। वाटर, वाटर के डिस्ट्रीब्यूशंस क्या है अर्थ पे, ट्रैवल्स, ट्रैवल्स के कितने टाइप्स होते हैं, and things we make and do, और हम लोग अपने माहौल को, इन्वायरमेंट को क्लीन रखने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। तो ये 15 मार्क्स। इसके अलावा और इसमें बहुत सारे इश्यूज हैं जो कि हम लोग evs पढ़ते वक्त हम लोग इसको कवर करेंगे। इसके बाद पैडागोजिकल इश्यूज, ये 15 मार्क्स यहाँ से क्वेश्चंस किए जाएंगे। तो इसमें होंगे concept and scope of the environmental studies, its scope in brief activities, experiment, practical work. यानी एक क्लासरूम में आप बच्चों को इन्वायरमेंट, अपने माहौल से मुतल्लिक कैसे कौन कौन सा एक्टिविटीज़, एक्सपेरिमेंट और प्रैक्टिकल्स वर्क करवाएंगे जो बच्चे इन्वायरमेंट से जुड़ पाए और इन्वायरमेंट को एज ए फ्रेंड, जैसे अपने ट्री को, अपने एनिमल्स को एज ए फ्रेंड माने और इन्वायरमेंट को हानिकारक ना पहुंचाए, नुकसान ना पहुंचाए। और इसके और हम लोग इसमें पढ़ेंगे mineral resources, pollutions and teaching aids. Pollutions एक इशू है, मिनरल रिसोर्सेज एक इशू है, और इसमें इन्वायरमेंट को पढ़ाते वक्त हम कौन कौन सा टीचिंग एड्स को यूज़ करेंगे। तो ये हुआ इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के बारे में। उसके बाद हम लोग देखेंगे लैंग्वेज टू, जो कि इंग्लिश होगा। इंग्लिश भी आपको एक बहुत ही इंटरेक्टिव अंदाज में पढ़ाया जाएगा, जो कि आपको इस सब्जेक्ट से ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स को गेन कर पाए। तो इंग्लिश लैंग्वेज टू में हम लोग पढ़ेंगे इम्प्रूवमेंट ऑफ द सेंटेंस, यानी सेंटेंस का इम्प्रूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे, spelling mistakes, fill in the blanks with article and prepositions, parts of speech, basic concepts, reading comprehension, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट, और यहाँ से तकरीबन 10 से 8 मार्क्स क्वेश्चंस किए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बहुत एक इंटेलिजेंसी और इंटरेक्टिव प्रोसेस बताई बताई जाएगी, reading comprehension, unseen passage and unseen prose and unseen passage poetry. तो कैसे प्रोज को और पोएट्री को आप सॉल्व करेंगे।
उसके बाद pedagogy that means language development. तो हम लोग लैंग्वेज डेवलपमेंट और इंग्लिश सीखने में एक बच्चे को क्या क्या परेशानी होती है उसके बारे में हम लोग पेडागोजी में पढ़ेंगे। और हम लोग पेडागोजी में पढ़ेंगे L S R W, listening, speaking, reading, writing. इसके अलावा बहुत सारे थ्योरी है, नॉम चॉम्स्की का है। उसके बाद बहुत सारे थ्योरिस्ट हैं जो लोग हम लोग कॉग्निट, जो लोग लैंग्वेज डेवलपमेंट और बच्चे की किस एज में कैसे डेवलपमेंट करेंगे उसके बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे। और लास्ट में जो कि हम लोग को urdu का थर्टी मार्क्स का ctet और India किसी भी TET में क्वेश्चंस किए जाएंगे तो उसका जो बुनियादी कहाँ से मेन क्वेश्चंस किए जाते हैं, हैं और ये एक मार्क्स गेनर सब्जेक्ट है। तो फ्रेंड्स इसको आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें और इसको बहुत ही एक नए अंदाज में नए स्लाइड के साथ पढ़ाई जाएगी। तो urdu में हम लोग पढ़ेंगे कवायद और उसके अज्जा, कवायद और उसके अज्जा यानी कवायद और उसके ग्रामर एंड इट्स कंपोनेंट्स, हर्फ के बारे में पढ़ेंगे, हर्फ की कितनी किस्म होती है, कलीमा के बारे में, उसके बाद इसमें ख़ास की किस्में, इसमें आम की किस्में, लवाजिम इस्म क्या है, ज़मीर दैट मीन्स प्रोनाउन क्या है, सिफ़त क्या है, सिफ़त की कितनी किस्में हैं, फ़ेल यानी वर्ब, हर्फ, मुतज़ाद अल्फाज, अल्फाज क्या हैं। तो उसके बाद जिन्स यानी तज़कीर व तानीस, बहुत सारे फ्रेंड्स को इसमें डाउट रहते हैं तज़कीर व तानीस है क्या। इस ज़ात की फ़हरिस्त, मुतरादिफ अल्फाज, मुतरादिफ अल्फाज की मुख्तसर फ़हरिस्त, मुज़क्कर मुअन्नस की फ़हरिस्त, तादाद, उसका मुतशाब, मुतशाबह सूत अल्फाज और उनके मानवी फ़र्क, साबके लाहके मुहावरे, ज़रबुल मसल, नहू, अरबी जमा, फ़ारसी जमा, वाहिद जमा की फ़हरिस्त और हालत यानी केस, रुमूज़ औकाफ़, उरूज व बलागत से मुतल्लिक़ चंद ज़रूरी इस्तिलाहात और बहुत सारे ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स ये urdu का एक कंप्लीट मुकम्मल जो कि किसी भी India के state TET में सवालात पूछे जाते हैं, तो आप लोग ये पूरा टॉपिक को अगर कवर कर लेते हैं तो उम्मीद है आप urdu में कहीं नहीं मात खाइएगा। आप थर्टी में से आराम से पच्चीस से अट्ठाईस मार्क्स गेन कर पा, गेन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक, ये रहा एक छोटा सा ओवरव्यू ctet और state TET के syllabus के बारे में। तो फ्रेंड्स हमको उम्मीद है कि आप, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमको उम्मीद है फ्रेंड्स आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो comment करें। फ्रेंड्स आप लोग जो भी डी एड में जो भी पढ़े हैं बस उसी को यहाँ पे एलाबोरेट करके और कॉन्सेप्चुअल अंदाज में पढ़ना है, जो कि आपको एग्ज़ाम क्रैक करने में कोई नहीं रोक सकता। तो फ्रेंड्स ज़रा सा मेहनत करें और अपने कामयाबी को सामने देखें। तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कोई भी क्वेश्चन हो तो comment करें। तो friends thank you, thank, thanks of all, thanks.